अस्सलाम वालेकुम फॉर ऑल व्यूअर। आज हम फाइंड करेंगे find the slope of curve. तो slope का फार्मूला क्या होता है हमारे पास, y two negative y one over x two negative x one. यह हमने पिछले क्वेश्चनों के अंदर पढ़ा था, लेकिन अब हमने क्वेश्चनों के अंदर slope tangent to line curve नहीं फाइंड करनी, बल्कि हमने क्या करनी है, सिर्फ slope of curve find करनी है। तो ये हमें x की वैल्यू दी गई है, हम इसे एक्स वन से डिनोट करेंगे यहाँ पे, और एक्स वन नेगेटिव वन के बराबर आ गया। एक्स टू हमें पता है कि जब हमने एक्स टू लेना है वैल्यू के अंदर कुछ ना कुछ चेंज आ रहा है। अब आपने वाई वन की वैल्यू तो यहाँ पे दी नहीं गई हुई, तो वाई वन की वैल्यू कैसे निकालनी है कि जो हमारे पास रकम है फाइव एक्स का स्क्वायर, यहाँ पे एक्स की कीमत क्या थी नेगेटिव वन, तो हमने क्या कर देनी है, सिंपली पुट कर देनी है negative one, negative five. X y one की वैल्यू क्या आ गई नेगेटिव फाइव, और इसका स्क्वायर होना था, सॉरी, क्योंकि रकम के अंदर क्या है एक्स का स्क्वायर, तो फाइव इसकी वैल्यू आ गई। इसके बाद वाई टू हमने पढ़ा हुआ है कि हमने ये वाली वैल्यू किस में पुट कर देनी है, वाई टू के अंदर। क्या थी रकम हमारे पास फाइव एक्स का स्क्वायर, और हमने क्या करना है एक्स की जगह one negative one plus h का स्क्वायर, क्योंकि ये वाली रकम हमने किस में पुट कर देनी है वाई टू के अंदर जब x की वैल्यू आएगी। ठीक है, तो अब हमने सिंपली वैल्यू को पुट कर देना है इस क्वेश्चन के अंदर। slope किसके बराबर होती है m के, या हम h की बात कर रहे हैं तो क्या आ जाएगी slope में लिमिट आ जाएगी, लिमिट h approximately zero. अब हमारे पास क्या बच गया फाइव, वाई टू क्या था हमारे पास five negative one plus h का स्क्वायर, और वाई वन क्या था हमारे पास फाइव फाइव। नीचे क्या था x two negative x one. हमने पिछले क्वेश्चनों के अंदर तफसील से पढ़ा हुआ है कि नीचे सिर्फ h ही बचना है। ठीक है, आप इसे दूसरे तरीके से भी हल कर सकते हैं, लेकिन ये सबसे ईजीएस्ट मेथड है। M limit h approximately zero, इसका स्क्वायर ओपन करेंगे तो क्या बनेगा वन का स्क्वायर एच का स्क्वायर नेगेटिव, क्योंकि ए नेगेटिव बी का फार्मूला लगेगा, negative two h negative five divide h। यहाँ पे हम जब लिमिट यहाँ पे हम जब फाइव को इन सब से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा five five one the five, five h का square negative ten h negative five divided by h। तो ये फाइव फाइव से कट आउट हो जाएगा। ऊपर से हम क्या करेंगे एच को कॉमन ले लेंगे, एच कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा five negative five h negative ten divided by h। H h से कैंसिल आउट, क्या बच गया limit h approximately zero five h negative ten. अब हमने क्या कर देनी है पुट the limit.
तो अब हम जब इसके अंदर लिमिट पुट करेंगे तो क्या बनेगा हमारे पास, h की जगह ज़ीरो आ जाएगा, ज़ीरो नेगेटिव टेन, तो slope किसके बराबर आ गई, negative ten. Slope is equal to m negative ten. ये था क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। इस क्वेश्चन के अंदर भी हमने क्या करना है, इसे हमने एक्स वन कंसीडर कर लेना है, क्योंकि हमारे पास slope का फार्मूला क्या होता है, m is equal to y two negative y one x two negative x one. X one क्या बन जाएगा हमारे पास, ज़ीरो, और जब हम एक्स टू की बात करेंगे तो वैल्यू के अंदर चेंज आएगा, ज़ीरो प्लस एच किसके बराबर हो जाएगा, एच के, और फिर वाई वन, वाई वन किसके बराबर करना है हमने, x negative one x positive one. इसके अंदर हमने x की कीमत पुट कर देनी है। x हमारे पास क्या था, ज़ीरो, ज़ीरो पुट कर दिया, नेगेटिव वन, यहाँ पर भी ज़ीरो आ गया, x की जगह पॉजिटिव वन किसके बराबर आ जाएगा, negative one over one is equal to negative one. Y two हमने कैसे फाइंड करना है, जहाँ पे हमारे पास x है वहाँ पे हमने क्या कर देना है, x और h का इजाफा कर देना है, ये वाली रकम लगा देनी है, मतलब ज़ीरो प्लस एच आएगा, negative one, zero plus h positive one, zero तो हमने लिखना ही नहीं, h negative one h positive one. इस तरीके से हमने वैल्यू लगा दी। एक्स टू वाली वैल्यू किस में पुट कर दी, इक्वेशन के अंदर, और अब ये क्या बन गई वाई टू की वैल्यू। slope का फार्मूला क्या था हमारे पास, y two negative y one, y two किसके बराबर है, h negative one divided by h positive one, और वाई वन क्या था हमारे पास, negative one divided by x two negative x one हमारे पास किसके बराबर आ जाएगा, एच के ही बराबर आएगा ना, तो एच। इसके हम एल सी एम लेंगे, एल सी एम कैसे लेंगे, एच नेगेटिव वन नेगेटिव, या ये ऊपर जाके ज़रब हो जाएगा, h positive one divided by h positive one divided by h। हमने लिमिट लगा लेनी है, लिमिट आपने हर स्टेप के साथ लाजमी लगानी है। H negative one negative h हो जाएगा ये, और ये क्या हो जाएगा नेगेटिव वन, ये h ऊपर आकर इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा h h positive one, तो क्या बच जाएगा हमारे पास नेगेटिव, यहाँ पे ये वन और वन ने काट आउट होना था क्योंकि वाई वन की कीमत हमारे पास किसके बराबर थी, नेगेटिव वन, और यहाँ पे भी नेगेटिव आना था, तो ये क्या बन जाना था, पॉजिटिव, पॉजिटिव और पॉजिटिव। ये वन वन से कैंसिल आउट, नीचे क्या बच गया limit h approximately zero to h h plus one और एच एच एस से कैंसिल आउट, तो क्या बच गया हमारे पास limit h approximately zero two divided by h plus one. Put the value of limit, limit की वैल्यू क्या बनेगी हमारे पास, एच ज़ीरो था तो एच की जगह क्या लगा देना है ज़ीरो वन, तो आंसर क्या आ गया टू। ये क्या बन गई इसकी slope, क्या बन गई slope, slope किसके बराबर आ गई टू के। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। इसके अंदर भी हमने इसको क्या कंसीडर कर लेना है, एक्स वन, एक्स वन किसके बराबर आ जाएगा थ्री के, और एक्स टू किसके बराबर आ जाएगा थ्री प्लस एच के। वाई वन, इस वैल्यू के अंदर हमने क्या कर देनी है, एक्स की कीमत को पुट कर देना है जो हमें इक्वेशन दी गई है। एक्स किसके बराबर है हमारे पास थ्री के, नेगेटिव वन, क्या बच जाएगा one divided by two. Y two हमारे पास किसके बराबर आ जाएगा, ये वाली जो इक्वेशन है इसके अंदर हमने क्या कर देनी है, एक्स टू वाली वैल्यू को पुट कर देना है एक्स की जगह। कैसे पुट करेंगे, जैसा कि वाई टू हमारे पास किसके बराबर आ जाएगा वन, आप ये रहने दें वन, और ये x की जगह थ्री प्लस एच का इजाफा नेगेटिव वन, तो हमारे पास क्या बच जाएगा one divided by h positive two, three में से टू वन निकालेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा टू। ठीक है, slope हमारे पास किसके बराबर होती है, y two negative y one x two negative x one. तो वाई टू की वैल्यू क्या थी वन एच प्लस टू, और वाई वन की वैल्यू क्या थी negative one by two, divided by हमारे पास एक्स टू में से एक्स वन निकालेंगे तो एच ही बचेगा। तो इसके एल सी एम लेंगे टू इधर आ जाएगा और एच प्लस टू यहाँ पे आ जाएगा, और क्या बच जाएगा two h plus two divided by h। Limit आपने हर स्टेप के साथ लाजमी लगानी है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा टू नेगेटिव, ये नेगेटिव एच हो जाएगा और नेगेटिव टू, ये ऊपर आकर एच यहाँ पे क्या हो जाएगा ज़रब हो जाएगा two h h plus two, limit h approximately zero, two two से कैंसिल आउट, ऊपर क्या बच गया negative x, limit h approximately zero negative h two h h positive two, h s से कैंसिल आउट, क्या बच गया हमारे पास limit h approximately zero negative one h positive two. तो हम क्या करेंगे, put the limit in these in this equation, इसे हमने इक्वेशन कंसीडर कर लेना है, ठीक है। अब हमने लिमिट की वैल्यू को पुट करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, नेगेटिव वन, एच की जगह ज़ीरो, पॉजिटिव टू, तो आंसर किसके बराबर आ गया, नेगेटिव वन ओवर टू। ये क्या थी हमारी slope, slope के बराबर आ गई। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। ये है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, और इससे पहले जो हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी किया था ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है बुक पे, ठीक है। आपने इसे चेंज कर लेना है। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के अंदर वो हमें क्या कहता है कि x की वैल्यू क्या है टू के बराबर, हमने इसे एक्स वन कंसीडर कर लिया। एक्स वन किसके बराबर आ गया टू के, एक्स टू किसके बराबर हो जाएगा टू प्लस एच, उसे हम एच से डिनोट कर देंगे, ठीक है। हमारे पास वाई वन किसके बराबर होएगा, वाई वन जो हमारी जो इक्वेशन है वन नेगेटिव एक्स का स्क्वायर, यहाँ पे हमने क्या कर देनी है एक्स की वैल्यू को पुट कर देना है, तो हमारे पास क्या निकल आएगा वाई वन। कैसे, वन नेगेटिव एक्स की कीमत क्या थी टू का square, one negative four negative three, y two किसके बराबर आ जाएगा, यही वैल्यू को हमने क्या कर देना है एक्स टू की वैल्यू को पुट कर देना है। सबसे पहले हमने एक्स वन की वैल्यू पुट की वाई वन के अंदर, अब एक्स टू की वैल्यू वाई टू के अंदर पुट कर देनी है simply, x two plus h, ठीक है। तो ये क्या बन गई हमारे पास वाई टू की कीमत। अब हमने क्या करना है, slope निकालनी है। slope का फार्मूला क्या है हमारे पास, y two negative y one x two negative x one. Y two किसके बराबर है वन, ये स्क्वायर बनेगा सॉरी वन, इस स्क्वायर को मैं इसी स्टेप के अंदर ओपन कर लेता हूँ। टू का स्क्वायर कितना बनेगा फोर, और एच का स्क्वायर एच, और ये क्या बच जाएगा फोर एच, टू और एच और टू के साथ मल्टीप्लाई किया तो फोर एच, तो नेगेटिव कितना बचेगा हमारे पास, वाई वन की कीमत क्या है हमारे पास नेगेटिव थ्री, तो नेगेटिव थ्री। इसके बाद नीचे क्या बच जाना है हमें पता है एच ही बचना है। इसके साथ लिमिट आपने लाजमी लगानी है हर स्टेप के साथ। वन ये नेगेटिव फोर हो जाएगा और नेगेटिव एच का square negative four h plus three divided by h, limit h approximately zero, ये क्या बच जाएगा फोर में से थ्री वन निकालेंगे तो नेगेटिव थ्री, और यहाँ से नेगेटिव एच का square negative four h plus positive three, limit क्या बच जाएगी हमारे पास नीचे एच और थ्री थ्री से कैंसिल आउट, एच यहाँ से कॉमन ले लेंगे, एच कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा negative h negative four divided by h, limit h approximately zero, h h से कैंसिल आउट तो negative h negative four, limit h approximately zero, जब हम लिमिट इसके अंदर पुट करेंगे तो h की जगह ज़ीरो नेगेटिव फोर, तो आंसर क्या आ जाएगा नेगेटिव फोर। तो slope हमारे पास किसके बराबर आ गई, slope is equal to negative four. ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो आज हमने क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी टू भी सॉल्व कर लिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।